अब बाद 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 रहते हैं तो अपने से बहुत लोगों के पास यह Macbook 2017 वाला विरेंट है और मेरे पास भी Macbook 2017 वाला मॉडल है इसमें हमें 128 GB की SSD मिलते हैं तो इसमें अगर मैं सब्टार इंस्ट्रीर करके रहा हूं तो मुझे से 50-60 GB फ्री मिलते हैं अब लोगों के बारे में बताऊंगे जिसमें आप बिना किसी SSD चेंज किया हैं अब स्टोरेज को अपक्रिक कर सकते हैं दोस्तों यह अब देख सकते हैं यह HD Card Radar है अब देख सकते हैं यह Card Radar है चोटा सा लेकिन इसमें इस Big Size जो यह HD Card काड है यह Card Macbook Air में लग जाती है और एक Card Radar है इसको अगर इसको इसके अंदर डाल दूगी यह पर मैं जो इसके अंदर जो जो इस तरफ फिट हो गया है मतलब कोई बाहर नहीं है लेकिन यह वाला एश्डी कर अगर मैं लगाऊंगी तो इसमें जो है बहुत सी जो यह पर बाहर हो जाती है इतने साल जो बाहर रहे जाती है तो इसको आप जोए इसको पर्मनेंटली लगा के जोए यूज कर सकते है मतलब ऐसी अप रख सकते हैं और आपकी स्टोरेज की प्रोब्लम में अब उसको सॉलब कर सकते हैं मैं यह पर सिप 128GP की सिप हिस्टी कर लगा आ है लगीन आप यहां पर जो बहुत इससे भी जादा आप इस्टी कार्ट जो है माइको इस्टी कर लगा सकते है मैं यह पर आपको स्टोरेज में यह देखा देता हूं बाउड में जाके यह पर आप स्टोरेज देख सकते हैं दोस्तों अब देखिया दोस्तों एक मेरे जो है 1201GB की जो है अपर हमें एक इस्टी कार देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों आप आपको नीचे यहँ आपर एस्टी कार जो है देखिने मेल तो अब इस कारड रेड़ल के मदद से आपनी मैक्बुक है 2017 की जो श्रूरेज की स्टोरेज की प्रोब्लम है उसको आप सॉल्ब कर सकते हैं तो मैं इस कार्ड एडिट की लिंक आपको डिस्पिक्शन में दे दूंगी आप वह से पार्टेस के लाने यह आपको एमाजोन में 200-300 रुपे के आसपास जो मिल जाए तो मुझे उमीद है कि आप सभी को वीडियो पसंद आई दूस्तों पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्रेब जोरू करना मिलते हैं अगले वीडियो में जाए हिंद बंदे मातरम